ओम गं गणपतये नमः। जय माँ तारा। Parashar Jyotirvigyan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है। जीवन निर्बाध गति से बढ़ते हुए सदैव प्राणी मात्र के क्रियान्वयन में लाभ तथा हानि की स्थितियों को बनाए रखता है। कभी लाभ अधिक होता है तथा कभी हानि अधिक होती है, और इस सभी स्थितियों के परिवर्तन का कारण तत्वात्मक रूप से ग्रह परिवर्तन, ग्रह गोचर तथा ग्रह तथा तारामंडल के नियंत्रित रूप से अग्रसर होने से होता है। इसी स्थिति में आज हम बुध के मिथुन राशि में परिवर्तन होने पर सिंह राशि के जातकों का क्या प्रभाव होगा, इस विषय में वार्ता करते हैं। बुध 24 मई सन 2020 रात्रि ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर मृगशिरा नक्षत्र में मिथुन राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे तथा तथा यहाँ 2 अगस्त सन 2020 प्रातः तीन बजकर तेईस मिनट तक गोचर करेंगे। यहाँ बुध पुनर्वसु नक्षत्र के अंतर्गत गोचर करेंगे। इस अवस्था में बुध एक बार वक्री होंगे तथा एक बार अस्तगत स्थिति में भी जाएंगे। बुध 18 जून सन 2020 से 12 जुलाई सन 2020 के अंतर्गत वक्री होंगे। बुध यहाँ 20 अंश से 11 अंश तक वक्री होंगे तथा 11 अंश के पश्चात पुनः मार्गीय अवस्था में गोचर करेंगे तथा बुध 23 जून से 9 जुलाई के मध्य अस्तगत स्थितियों में जाएंगे, जिसका सिंह राशि के जातकों पर यह प्रभाव होगा कि सिंह राशि के जातकों को मान तथा सम्मान की उत्तम अवस्थाएं प्रदर्शित होंगी, मन में शांति रहेगी तथा मनोभिलाषा कार्यों की स्थिति अनुकूल होगी। इसके साथ साथ स्वास्थ्य भी सुदृढ़ अवस्थाओं में जाएगा, सहयोग की अवस्था प्रकट होंगी, साहस तथा उत्साह बना रहेगा। परिवार में किसी नवीन कार्य अथवा मंगल कार्य को लेकर उत्साहित होंगे। रोग की स्थितियों पर नियंत्रण होगा, जिसके साथ साथ औषधीय तत्व आपके सकारात्मक होंगे, अर्थात जो चिकित्सा आप ले रहे हैं वह आपके सकारात्मक होगी।
शत्रु पराजयी होंगे, वाद विवाद की स्थितियों में आपका नियंत्रण होगा, गृहस्थ जीवन साथी का स्वास्थ्य भी सुगम तथा सुलभ होगा, अर्थात स्वास्थ्य उत्तम अवस्था में जाएगा। कार्य इस क्षेत्र की स्थितियों में नए आयाम प्राप्त करेंगे, कार्य क्षेत्र की स्थितियां अनुकूल होंगी जिससे लाभ भी प्राप्त होगा। वहीं 18 जून से 12 जुलाई के मध्य जब बुध वक्र स्थिति में पदार्पण करेंगे तो सिंह राशि के जातकों को सहयोग की स्थितियां अनन्यतम हो जाएंगी, अर्थात जिन स्थानों से आपको सहयोग प्राप्त होने की उम्मीद भी नहीं है उन स्थानों से सिंह राशि के जातकों को पूर्णतः सहयोग प्राप्त होगा। सुख के साधनों में वृद्धि होगी, भौतिक सुख में वृद्धि होगी तथा भौतिक सुख के साधनों को आप क्रय भी कर पाएंगे, अर्थात नए भौतिक सुख के साधनों को खरीदेंगे। इसके साथ साथ सिंह राशि के जातकों को पूर्व से चली आ रही ग्रस्त जीवन साथी की समस्याओं से निवृत्ति प्राप्त होगी, भाग्य सुदृढ़ होगा जिससे धन लाभ की स्थितियां बनेंगी तथा हानि और व्यय पर आपका नियंत्रण आएगा। पूर्व काल में जिन विषयों को देखते हुए आप यह अनुभव कर रहे थे कि हानि होने की संभावनाएं हैं, उस पर आप नियंत्रण कर पाएंगे। मूल बिंदु पर यदि वार्ता की जाए तो यह समय बुध के वक्री होने पर सिंह राशि के जातकों की प्रबंधकारिता प्रगाढ़ होगी तथा उससे इनको लाभ होने की पूर्ण संभावनाएं बनेगी। अतः सिंह राशि के जातक सकारात्मकता की ओर बढ़ते हुए बुध के गोचर में ईश्वर के चिंतन को बनाए रखें। शुभम भवतु। भगवान गणपति तथा माँ तारा आपका कल्याण करें।